इधर योगी सरकार का मिशन रोजगार जारी है। cm yogi के इस मिशन के तहत युवाओं के सपनों को पंख लग रहे हैं। इसी कड़ी में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में तेरह सौ पंचानवे प्रवक्ताओं और सहायक अध्यापकों को नियुक्ति की सौगात दी है। इन प्रवक्ताओं और एक सौ तेईस सहायक अध्यापकों का चयन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने किया है। वहीं इस दौरान cm yogi आदित्यनाथ ने भर्ती प्रक्रिया में भ्रष्टाचार को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा, अब यूपी में नौकरियों में भाई भतीजावाद नहीं चलता।
भर्ती की किसी भी कार्रवाई में भाई भतीजावाद, जातिवाद या भ्रष्टाचार की शिकायत नहीं कर सकता।
दो हज़ार सत्रह में योगी आदित्यनाथ के सत्ता में आने के बाद से मिशन रोजगार के जरिए सरकार ने कई क्षेत्रों में युवाओं को अपने पैरों पर खड़ा होने में मदद की है। वहीं कईयों को स्वावलंबन से भी जोड़ा गया है।
हम लोगों ने विगत पांच साढ़े पांच वर्ष के अंदर पांच लाख से अधिक नौजवानों को प्रदेश में सरकारी नौकरी देने में सफलता प्राप्त की है।
cm yogi के मिशन रोजगार का असर अब धरातल पर भी दिखने लगा है। प्रदेश में बेरोजगारी दर उन्नीस फीसदी से घटकर दो फीसदी रह गई है। वहीं साढ़े पांच साल में पांच लाख से ज्यादा सरकारी नौकरियां दी गई हैं। एक करोड़ इकसठ लाख नौजवानों को निजी क्षेत्र में रोजगार दिया गया। साठ लाख से ज्यादा नौजवानों को यूपी में स्वरोजगार से जोड़ा गया। लखनऊ से यजदान की बिल्डिंग गिरने का सी सी टी वी फुटेज सामने आ गया है। इसमें इमारत को गिराए जाने के दौरान हादसा कैसे हुआ यह साफ साफ दिख रहा है।
यजदान की बिल्डिंग जैसे गिरी, मलबा बगल की दुकानों के सामने पहुंच गया। उस वक्त आसपास की दुकानें बंद थी। मलबे की चपेट में एक स्कूटी आ गई। देखिए कैसे बिल्डिंग का मलबा नीचे आने पर स्कूटी दब गई। स्थानीय लोग तुरंत मौके पर पहुंचे और स्थिति का जायजा लिया। बिल्डिंग गिरने के बाद अब मलबे को हटाने का काम जारी है।
तोड़ फोड़ का काम मैन्युअली शुरू कर दिया गया है और साथ ही सारे रास्ते बंद कर दिए गए हैं। आप देख रहे हैं सामने डेंजर, यहाँ बिल्डिंग का ध्वस्तीकरण का कार्य चालू है, कृपया सावधान रहें।
अपार्टमेंट के आसपास का इलाका पूरी तरह से सील कर दिया गया है। स्थानीय लोगों को अगले आदेश तक बिल्डिंग से दूर रहने की सलाह दी गई है। तोड़क कार्रवाई के दौरान अगर कोई घर से निकलना चाहता है तो उसे पुलिस से अनुमति लेनी होगी।
इस अपार्टमेंट के जो आधा हिस्सा बचा हुआ है उसके ऊपर से तोड़फोड़ की शुरुआत की गई है और इस समय लेबर ऊपर काम चालू कर दिया है हथौड़े से और घन से।
मलबे को हटाने के साथ ही बिल्डिंग तोड़ने का काम जारी है। आसपास के इलाकों में सुरक्षाकर्मी तैनात कर दिए गए हैं।
अपार्टमेंट में तोड़फोड़ पूरी तरह से खत्म होने में महीना भर से ज़्यादा का वक्त लग सकता है।
उत्तर प्रदेश में अपराध और अपराधियों पर बुलडोजर का एक्शन जारी है। रायबरेली से लेकर जालौन और प्रतापगढ़ तक बुलडोजर गरज रहा है। रायबरेली में आदित्य हत्याकांड के मुख्य आरोपी के ढाबे पर प्रशासन ने बुलडोजर चलवा दिया है। भारी संख्या में पुलिस बल के साथ अधिकारियों की मौजूदगी में बुलडोजर गरजा है। मामला नौ अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस का है, जब खाने पीने के विवाद में एक युवक आदित्य सिंह की हत्या हो गई थी, जिस पर अब प्रशासन ने एक्शन लिया है।
जो वाद था वो विकास प्राधिकरण में विचाराधीन था, जिसमें प्रॉपर सुनवाई करने के उपरांत इसको डिमोलिश करने का आदेश विहित प्राधिकारी द्वारा दिया गया था। दी गई नोटिस के बाद जो समयांत समय था उसके पूरा होने के उपरांत या जो अवैध निर्माण है इसको गिराया जा रहा है।
वहीं जालौन में भी बुलडोजर का एक्शन दिखाई दे रहा है। तालाब की सरकारी जमीन पर अवैध रूप से कब्जा कर बनाई गई दुकानों को तोड़ दिया गया। कुठौंद थाना क्षेत्र के मदारीपुर कस्बे में यह कार्रवाई हुई। इस दौरान प्रशासन के अधिकारी भी मौजूद रहे। तस्वीरें प्रतापगढ़ की हैं, जहां दर्जन भर से ज्यादा अवैध कोयला भट्टियों पर बुलडोजर चला है। वन विभाग और पुलिस की टीम ने संयुक्त कार्रवाई की है। आरोप है कि पुलिस और वन विभाग की मिलीभगत से अवैध रूप से कोयला बनाने की भट्टियां चलाई जा रही थीं, जिसको लेकर लगातार शिकायतें मिल रही थीं, जिन पर अब एक्शन हुआ है। और मुजफ्फरनगर में आज जयंत चौधरी ने भाईचारा सम्मेलन किया और कई मुद्दों को लेकर यूपी और केंद्र सरकार पर हमला बोला। विधानसभा उपचुनाव जीतने के बाद जयंत चौधरी एक बार फिर मुजफ्फरनगर पहुंचे और खतौली के भाईचारा सम्मेलन को संबोधित करते हुए यूपी सरकार पर गन्ने की कीमतों को लेकर तीखा हमला बोल दिया।
अभी तक भी सरकार गन्ने का भाव खोलने को तैयार नहीं, लेकिन आपने इनके सरकारी पजामे का नाड़ा खोल दिया।
भाईचारा सम्मेलन से पहले जयंत चौधरी शामली के टिटौली गांव पहुंचे, जहां उन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की प्रतिमा का अनावरण किया। जयंत चौधरी नगर निकाय चुनाव को लेकर भाजपा पर निशाना साधते दिखे और कहा कि पाकिस्तानी विदेश मंत्री के बयान पर भाजपा ठोस कदम उठाने के बजाय सियासी भुट्टे सेंक रही है।
भारत सरकार उनकी है और उनका हक बनता है कि जब उनके राजदूत यहाँ इस देश में विराजमान हैं, उनको बुलाकर कम से कम विदेश मंत्री अपने विरोध को जता सकते हैं। उनको वो तो करना नहीं है, लेकिन अपने भुट्टों के चक्कर में अपने राजनीतिक भुट्टे सेकने हैं।
जयंत चौधरी ने तवांग में चीन के साथ पैदा हुए तनाव पर भी केंद्र सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि सरकार ने तवांग की घटना को छिपाने की कोशिश की। वहीं निकाय चुनाव को लेकर जयंत चौधरी ने कहा है कि निकाय चुनाव में सपा आर एल डी गठबंधन एक बार फिर बड़ी जीत दर्ज करेगा। और सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने अपने कानपुर दौरे की तारीख बदल दी। आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया? और इधर यूपी की नौकरशाही पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बहुत तल्ख टिप्पणी की है। हाईकोर्ट ने लापरवाह अधिकारियों और वकीलों के ठीक से काम न करने पर हलफनामा मांग लिया है। हाईकोर्ट ने कहा कि कोर्ट के साधारण अंग्रेजी के आदेश को प्रदेश के अधिकारी समझ नहीं पाते। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इस लापरवाही पर प्रमुख सचिव गृह और प्रमुख सचिव न्याय से हलफनामा मांगा और कानून मंत्री को उचित कार्रवाई के लिए आदेश दिया। याचिकाकर्ता राम सेवक की जमानत अर्जी की सुनवाई करते हुए जस्टिस पीयूष अग्रवाल की सिंगल बेंच ने आदेश दिया। दरअसल निगोही थाने के पुलिस उपनिरीक्षक वेदपाल सिंह ने हलफनामा तैयार कर दाखिल किया था, लेकिन किसी को पता नहीं कि वेदपाल सिंह को किस अधिकारी ने सरकार की तरफ से हलफनामा दाखिल करने को कहा था। कोर्ट ने इस मामले में नोटरी अधिवक्ता बी के सिंह की जांच कर कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। हलफनामे के पहले पैराग्राफ में लिखा है कि एस एस पी गाजियाबाद और एस पी शाहजहांपुर ने हलफनामा सत्यापित किया है। हलफनामा पैराग्राफ भी खाली छोड़ दिया गया है। इसे हाईकोर्ट ने घोर लापरवाही माना है। कोर्ट ने पूछा है कि प्रदेश के अधिकारी और सरकारी वकील सही तरीके से काम क्यों नहीं कर रहे हैं। कोर्ट ने यह भी कहा कि व्यक्तिगत हलफनामा दाखिल नहीं हुआ तो कोर्ट दोनों अधिकारियों को तलब करेगी। इस मामले में बाईस दिसंबर को अगली सुनवाई होगी।
और यूपी में फिल्म पठान के खिलाफ गुस्सा अभी थमा नहीं है। वाराणसी और झांसी समेत कई शहरों में इसके खिलाफ प्रदर्शन जारी है। काशी में महिलाओं ने सड़क पर उतरकर फिल्म का विरोध किया। हिंदू महिलाओं के साथ मुस्लिम महिलाओं ने भी नारेबाजी की और शाहरुख खान का पुतला फूंका। महिलाओं ने धार्मिक भावनाएं भड़काने का आरोप लगाया। शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण की गिरफ्तारी की मांग की।
शाहरुख खान को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए और बॉलीवुड को भी ये चेतावनी देते हैं कि अब आइंदा से वो ऐसी मूवी ना बनाए जिसमें किसी भी धर्म विशेष के बारे में दिखाया जाए।
पठान फिल्म में जिस रंग को बेशर्म रंग बनाया गया है वो चिश्तियों का रंग रहा है, साधु सन्यासियों का रंग रहा है, तो इस रंग को बेशर्म रंग बना करके शाहरुख खान ने बदतमीजी की चरम सीमा पार कर गया।
वाराणसी दौरे पर गए सांसद सुब्रत पाठक ने कहा कि शाहरुख जैसे लोग एजेंडे पर काम करते हैं, अब उनके एजेंडे का पर्दाफाश हो गया है।
शाहरुख हो या अन्य, वो एक एजेंडे का हिस्सा रहे और आज धीरे धीरे वो चीज़ें जब उजागर हो रही हैं, जब तो आज इन, इन लोगों को इस प्रकार की इनको डर लग रहा है।
झांसी में भी हिंदूवादी संगठनों ने फिल्म का विरोध किया और सड़क पर पुतला फूंका। शाहरुख की फिल्म को हिंदू संस्कृति के खिलाफ बताया।
पठान मूवी में जो सनातन संस्कृति है उसका अपमान करने का काम शाहरुख खान और डायरेक्टर ने किया है।
अखिलेश यादव बीस दिसंबर को कानपुर जाने वाले थे, लेकिन अब उन्नीस दिसंबर को कानपुर जाएंगे। अखिलेश यादव कानपुर जेल में सपा विधायक इरफान सोलंकी से मुलाकात करेंगे। इरफान सोलंकी कई गंभीर मामलों में जेल में बंद है। सोलंकी पर दो आधार कार्ड रखने और एक महिला का घर जलाने का आरोप है। अवैध बांग्लादेशियों को शरण देने के आरोपों की भी जांच चल रही है। समाजवादी पार्टी इस जांच को सियासी बता रही है, इसलिए अखिलेश यादव जेल के अंदर इरफान सोलंकी से मुलाकात कर उनका हौसला बढ़ाएंगे। अखिलेश का यह दौरा बीस दिसंबर को प्रस्तावित था, लेकिन कानपुर देहात में पुलिस हिरासत में बलवंत सिंह की मौत के मामले ने तूल पकड़ लिया, इसलिए अखिलेश यादव ने उन्नीस दिसंबर को ही जाने का फैसला कर लिया है। कानपुर देहात में मृतक बलवंत सिंह के परिजनों से वो मुलाकात करेंगे।
कि आप मेरा घर आए, मेरी आवाज़ को बुलंद करे और मेरे पति को
पुलिस ने लूट के मामले में बलवंत सिंह को हिरासत में लिया था, लेकिन बलवंत जिंदा घर नहीं लौटा। परिजनों का आरोप है कि पुलिस ने पीट पीट कर उसे मार डाला। इस मामले में पुलिस वालों पर कार्रवाई हुई है, लेकिन परिजन पुलिस की जांच से संतुष्ट नहीं है।
अगर वो न्याय नहीं दिला रही तो मैं प्रधानमंत्री आवास के सामने अपने बच्चों को ले जाके अपना आत्मदाह कर लूँगी।
अब अखिलेश यादव के जाने से इस मामले में सियासत भी शुरू हो जाएगी। इधर कानपुर में समाजवादी पार्टी के विधायक इरफान सोलंकी से जुड़े लोगों की मुश्किलें कम नहीं हो रही हैं।
पुलिस ने रविवार सुबह विधायक इरफान सोलंकी के करीबी सपा नेत्री नूरी के पिता को पुलिस ने उठा लिया और अज्ञात स्थान पर ले जाकर पूछताछ की। कानपुर पुलिस देर रात तक जब नूरी शौकत के पिता को उठाने पहुंची तो घर वालों ने विरोध किया। काफी देर तक पुलिस और परिजनों के बीच बहस होती रही। नूरी के परिजनों ने मोबाइल से वीडियो बनाया और काफी देर तक पुलिस से बहस करते रहे।
सपा विधायक इरफान सोलंकी की मदद करने वाली सपा नेत्री के भाई अशरफ अली को पुलिस ने छह दिसंबर को कोर्ट में पेश करने के बाद जेल भेज दिया है। पूछताछ में आरोपी ने विधायक को शरण देने की बात कबूल की। ये भी बताया कि जैसा उसकी बहन नूरी शौकत कहती रही वैसा वो करता रहा। पुलिस का दावा है कि इरफान ने फर्जी आधार बनाकर दिल्ली से मुंबई का हवाई सफर किया था। छब्बीस नवंबर को गवाल टोली पुलिस ने इस मामले में मुकदमा दर्ज कर सपा नेत्री नूरी शौकत, उसके ड्राइवर अम्मार इलाही, विधायक के साले अनवर और मंसूर को जेल भेजा था।
इधर मसूरी में उस वक्त हड़कंप मच गया जब प्रशासन ने मेजोनिक लॉज बस स्टैंड पर बिना नोटिस दिए दुकानों को ध्वस्त कर दिया। मौके पर पहुंचे पालिका प्रशासन और दुकानदारों के बीच जमकर हंगामा हुआ। आरोप है कि प्रशासन ने कोई नोटिस नहीं दिया और अचानक से दल बल के साथ पहुंचकर ध्वस्तीकरण की कार्रवाई शुरू कर दी। बुलडोजर एक्शन देखकर दुकानदारों का गुस्सा सातवें आसमान पर जा पहुंचा। कार्रवाई के विरोध में लोग बुलडोजर पर चढ़ गए। विवाद इतना बढ़ गया कि नौबत हाथापाई तक जा पहुंची। दुकानदार विरोध करते रहे लेकिन कार्रवाई नहीं रुकी। आरोप है कि नगर पालिका के अध्यक्ष अनुज गुप्ता मनमानी पर उतर आए हैं।
कोई नोटिस नहीं, कोई इंफॉर्मेशन नहीं, कुछ नहीं। और आ, आधा घंटे का टाइम भी नहीं दिया और मेरी दुकान तोड़।
आधा घंटे का टाइम भी नहीं दिया।
दुकानदारों को अपनी दुकानों से सामान निकालने तक का मौका नहीं मिला और सारा सामान मलबे में दब गया। लोगों का कहना है कि मामला कोर्ट में है, लेकिन पालिका अध्यक्ष ने कोर्ट की अवमानना करते हुए दुकानों को ध्वस्त करवा दिया।
पता चला कि पालिका ने स्टे को वेकेट करवाया, लेकिन अगर वेकेट कराया तो कानून हमारा ये कहता है हाई कोर्ट में अपील करने की समय दिया जाए, लेकिन पालिका की गुंडागर्दी, वो अपना ध्वस्तीकरण तुरंत करने लगे, जबकि महिलाएं अंदर थी, हम लोग अंदर थे।
लोगों ने अब कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी से मामले में संज्ञान लेने का आग्रह किया है। आरोप है कि पालिका अध्यक्ष अपनी मनमानी से अपने चहेतों को फायदा पहुंचा रहे हैं। दो हज़ार चौबीस चुनाव से पहले ओम प्रकाश राजभर फिर से गठबंधन करेंगे, ये तय है, लेकिन गठबंधन के साथी के सवाल पर राजभर का गोलमोल जवाब जारी है। राजभर एक तरफ सपा से हाथ मिलाने से भी इनकार नहीं कर रहे, लेकिन अखिलेश यादव पर जुबानी तीर छोड़ने से चूक भी नहीं रहे। ओम प्रकाश राजभर ने एक बार फिर अखिलेश यादव पर तंज कसते हुए कहा है कि अगर उनकी पत्नी चुनाव नहीं लड़ती तो अखिलेश यादव ए सी कमरे से बाहर नहीं निकलते।
वो हमारी बात मान के नहीं निकले, उनकी पत्नी ने मजबूर कर दिया। अगर उनकी पत्नी चुनाव नहीं लड़ती तो वो घर से बाहर नहीं निकलते।
वहीं पहले सुभाषपा विधायक अब्बास अंसारी को लेकर नरम रुख दिखाने वाले राजभर अब अब्बास अंसारी के खिलाफ हो रही ई डी की कार्रवाई को सही ठहरा रहे हैं।
ई डी ने कार्रवाई किया है तो ई डी का काम है, सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं किया है।
ई डी ई डी जिस तरह से कार्रवाई कर रही है वो सही है, आप सही मानते हैं?
अब कहीं ना कहीं सही है तब ना कार्रवाई की है। हमारे खिलाफ या आपके खिलाफ कार्रवाई ई डी क्यों नहीं कर देती?
मानते हैं कि ऐसे तंत्र में काम करते हैं?
कभी भाई कोई ना कहीं बात होगी तभी ना कार्रवाई हुई है।
ओम प्रकाश राजभर ने मऊ में महिला हक अधिकार महारैली की, जिसमें भारी संख्या में महिलाओं की मौजूदगी में ओपी राजभर ने यूपी में शराबबंदी के अलावा शिक्षा, नौकरी और राजनीति में महिलाओं के पचास फीसदी आरक्षण की मांग उठाई।
इधर ईडी ने पांचवें दिन भी मुख्तार से उसकी अवैध संपत्तियों के बारे में घंटों तक पूछताछ की है।
प्रयागराज के अपने दफ्तर में ईडी पांच दिनों से अपने हर सवाल का जवाब पूछ रही है।
ईडी की टीम इन दिनों कोर्ट के आदेश पर मुख्तार अंसारी को अपनी कस्टडी में रखकर उससे पूछताछ कर रही है।
ईडी के पास चालीस सवालों की लिस्ट है। मुख्तार की संपत्तियों और ठेकों के बारे में पूछताछ कर रही है। ईडी इस बात पर फोकस कर रही है कि मुख्तार और उसके परिवार के पास संपत्तियां कैसे आईं और कितनी बेनामी संपत्तियां हैं। ईडी के पास कई ऐसी बेनामी संपत्तियों की जानकारी है जिन्हें मुख्तार अंसारी के परिवार ने अब तक छुपा कर रखा था। इनमें जालौन जिले की करीब संपत्तियां और गाजीपुर जिले की दो प्रॉपर्टी भी शामिल है। इसके साथ ही ईडी की टीम को जानकारी मिली है कि मुख्तार के रसूख के दम पर परिवार वालों ने प्रयागराज से लेकर लखनऊ तक, नोएडा से लेकर राजस्थान तक कई संपत्तियां बना रखी हैं। इन सभी संपत्तियों में मुख्तार के परिवार की या तो सीधे तौर पर हिस्सेदारी है या फिर वो बाहुबली की बेनामी संपत्ति है।
पांच दिनों से ईडी की टीम लगातार पूछताछ कर चुकी है। विधायक बेटे अब्बास अंसारी और साले आतिफ रजा उर्फ सलजील को भी गिरफ्तार कर जेल भेज चुकी है।
और आइए देखते हैं उत्तराखंड का घड़ी घड़ी घमासान। उत्तरकाशी में ऑल वेदर रोड का निर्माण तेजी से हो रहा है। धरासू यमुनोत्री हाईवे पर साढ़े चार किलोमीटर की सुरंग तैयार की जा रही है। ये सुरंग सिलक्यारा से पोलगांव के बीच बनाई जा रही है। अब तक तीन दशमलव छह किलोमीटर की सुरंग तैयार हो चुकी है। सिर्फ नौ सौ मीटर की सुरंग बाकी है। अगर मौसम ने साथ दिया तो यह सुरंग अगले साल तक बनकर तैयार हो जाएगी, जिसके बाद यह उत्तराखंड की सबसे लंबी सुरंग हो जाएगी।
पैंतालीस सौ मीटर सुरंग बननी थी, जिसमें से अभी मात्र नौ सौ मीटर रह गई है। चाह रहा है कि त्वरित गति से करे, इसलिए उनको निर्देशित भी किया जाएगा इस संदर्भ में।
सर्दियों में रौनी टॉप पर भारी बर्फबारी की वजह से हाईवे बंद हो जाता है, लेकिन इस सुरंग के तैयार हो जाने के बाद न सिर्फ यमुनोत्री और गंगोत्री धाम के बीच की दूरी छब्बीस किलोमीटर कम हो जाएगी, बल्कि सर्दियों में भी हाईवे चलता रहेगा। ऑल वेदर रोड के तहत कुल चार हजार पाँच सौ इकतीस मीटर लंबी और बारह मीटर चौड़ी डबल लेन सुरंग तैयार की जा रही है। इसकी ऊंचाई साढ़े पांच मीटर होगी। इसमें एक साथ दो भारी वाहन जा सकते हैं। सड़क के साथ ही तीन दशमलव सात मीटर चौड़ा इमरजेंसी एग्जिट पार्टीशन, दोनों ओर दशमलव सात पांच से दशमलव सात पांच मीटर चौड़ा फुटपाथ भी होगा। इसमें चौबीस घंटे लाइट की व्यवस्था की जाएगी। बारिश में पानी निकासी की भी व्यवस्था की जा रही है। इधर हल्द्वानी में एम बी पी जी कॉलेज में छात्र राजनीति बिल्कुल अलग मोड़ पर पहुंच गई। चौबीस दिसंबर को होने वाले छात्र संघ चुनाव में टिकट को लेकर ए बी वी पी की छात्र कार्यकर्ता जमकर उन्होंने बवाल काटा। ए बी वी पी की कार्यकर्ता रश्मि खुद को टिकट की प्रबल दावेदार बता रही थी, लेकिन छात्र संघ चुनाव को लेकर ए बी वी पी ने जैसे ही टिकटों का आवंटन किया तो रश्मि लंबड़िया के अरमानों पर पानी फिर गया। उनका टिकट काटकर कौशल बिरखानी को संगठन ने अध्यक्ष पद का प्रत्याशी घोषित किया। इसके बाद रश्मि लमगड़िया ने अपने समर्थकों के साथ ए बी वी पी कार्यालय पहुंचकर जमकर बवाल काटा।
मैंने इतने सालों से यहाँ पे काम करा है, पाँच सालों से, जिसका साक्षी पूरा हल्द्वानी परिवार है, पूरा प्रदेश है, पूरा उत्तराखंड है।
रश्मि लमगड़िया ने अपने समर्थकों के साथ ए बी वी पी से इस्तीफा दे दिया है। हालांकि ए बी वी पी के अध्यक्ष पद के प्रत्याशी कौशल बिरखानी का दावा है कि उन्हें मना लिया जाएगा।
रश्मि और मैंने कई सालों से साथ काम किया है, कई अधिवेशन अभ्यास वगैरह हमने साथ किए हैं। आगे मेरे को वो हमारी बहन है, हमें मेरे को उम्मीद है आगे जाके हम आगे भी हमारा साथ देगी और हम साथ कार्य करेंगे आगे।
रश्मि लमगड़िया के हंगामे के बाद कॉलेज में छात्र संघ चुनाव बेहद दिलचस्प हो गए हैं। रश्मि लमगड़िया खुद को मजबूत दावेदार मान रही थी, लेकिन संगठन की तरफ से उन्हें दरकिनार करते हुए दूसरे छात्र को टिकट दे दिया गया। और चलिए अब सत्याग्रह में देखते हैं देश में कहां कहां चल रहा है घड़ी घड़ी घमासान। बिहार में शराब कांड पर सियासत तेज हो गई है। भाजपा मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से इस्तीफा मांग रही है। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा है कि किसी के कहने से कुछ नहीं होगा। बिहार के छपरा में जहरीली शराब से अब तक सत्तर से ज्यादा लोगों की मौत हो गई है। सरकार ताबड़तोड़ कार्रवाई के बाद कई आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है, लेकिन भाजपा लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के इस्तीफे की मांग कर रही है। भाजपा के एम एल सी नवल किशोर यादव ने विवादित बयान देकर माहौल को और गर्मा दिया है।
बुजुर्ग हो गए हैं, वो बुजुर्ग होने पर थोड़ा दिमाग संठिया भी जाता है। हिंदू का बुजुर्ग ऐसे भी थोड़ा बूढ़ा होता है तो संठिया जाता है।
भाजपा ने कहा है कि बिहार में शराबबंदी पूरी तरह से फेल हो चुकी है। पुलिस प्रशासन की मदद से शराब बेचने का आरोप भी लगाया।
काहे न पकड़वा लेते हैं, या तो पकड़वा लें, सक्षम नहीं है तो रिजाइन कर दें।
जे डी यू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने कैमरे पर कबूल किया कि प्रशासनिक लापरवाही की वजह से शराबबंदी फेल हुई है। विपक्ष इसे मुद्दा बना रहा है, जबकि शराबबंदी के दौरान सभी दल एकजुट हुए थे।
कानून का समर्थन तो सभी लोग कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा कार्यान्वयन के स्तर पे नीचे के लेवल के अधिकारी की गड़बड़ी के कारण यह कार्यक्रम बहुत सक्सेस नहीं हो पा रहा है।
वहीं मुआवजे की मांग को लेकर नीतीश सरकार में सहयोगी सी पी आई एम एल ने भी धरना प्रदर्शन की चेतावनी दी है। इधर बरेली में मोबाइल चोरी के आरोप में एक युवक को चलती ट्रेन से फेंक दिया गया और इससे उसकी मौत हो गई। मामला हैरान करने वाला है, जिसका वीडियो भी सामने आया है। वीडियो अयोध्या दिल्ली एक्सप्रेस का है, जिसमें जनरल बोगी में एक महिला यात्री का फोन चोरी हो गया था, जिसके बाद एक युवक से मोबाइल बरामद भी हो गया, लेकिन ट्रेन में बैठे यात्रियों ने युवक को बेरहमी से पीटना शुरू कर दिया, जिसका वीडियो अब वायरल हो चुका है। पिटाई का वीडियो ट्रेन में ही बैठे यात्री ने बनाया है, जिसमें साफ साफ दिख रहा है कि किस तरीके से एक युवक को पीटा जा रहा है। लात घूंसों से पीटने के बाद भीड़ का हिस्सा बने इस शख्स ने युवक को चलती ट्रेन से नीचे फेंक दिया, जिससे युवक की मौके पर ही मौत हो गई। युवक को जिला शाहजहांपुर के तिलहर के पास चलती ट्रेन से नीचे फेंक दिया गया था, जिसके बाद जी आर पी ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और युवक की शिनाख्त करने में जुटी हुई है। हालांकि जी आर पी ने वीडियो के आधार पर एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है, जिसका नाम नरेंद्र कुमार है, जो गाजियाबाद का रहने वाला बताया जा रहा है। हालांकि अभी तक मृतक की शिनाख्त नहीं हो पाई है, लेकिन जी आर पी की टीमें शिनाख्त करने में जुटी हुई है। ट्रेन यात्रियों से भरी हुई थी। युवक की बेरहमी से पिटाई की गई, लेकिन किसी ने भी उसे बचाने की जहमत तक नहीं उठाई। और राम मंदिर तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने अयोध्या में राम मंदिर का जल्द से जल्द निर्माण और उसके बाद मंदिर के उद्घाटन समारोह की व्यवस्थाओं का पूरा ब्यौरा पेश किया है।
अयोध्या के राम मंदिर का निर्माण कार्य अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक पूरा करने का लक्ष्य है, लेकिन मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा जनवरी दो हज़ार चौबीस में मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर होगी। इसके लिए राम जन्मभूमि ट्रस्ट एक भव्य समारोह का आयोजन करेगा, जिसमें देश भर के किन गणमान्य लोगों को न्योता भेजा जाएगा, इसे लेकर चर्चा और मंथन शुरू हो चुका है।
हर काम को इस रूप में देखा जा रहा है कि ये कार्य किसी भी प्रकार अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक पूरा हो।
श्री राम मंदिर में प्रवेश का मुख्य मार्ग रामपथ से जुड़ा भक्ति मार्ग होगा, जिसका निर्माण चल रहा है। इसमें सबसे पहले यात्री सेवा केंद्र मिलेगा। अभी फिलहाल पच्चीस हजार दर्शनार्थियों के लिए इसका निर्माण किया जा रहा है। आने वाले कुछ सालों में दर्शन करने वाले श्रद्धालुओं की संख्या को देखते हुए इसे एक लाख लोगों की क्षमता तक बढ़ाने की व्यवस्था है।
हमने प्रोविजन रखा है एक लाख यात्रियों की सुविधाओं के लिए भवन निर्माण, इतना प्रोविजन, इतना हम प्लानिंग करके चल रहे हैं।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।